तो आज की वीडियो का थंबनेल और टाइटल तुम पढ़ के समझ चुके होगे कि ये वीडियो बहुत सेंसिटिव मैटर पे होने वाली है। और इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से मदद मांगना चाहता हूँ, क्योंकि यार अब पानी सर के ऊपर जा चुका है। और अगर हम सब लोग इस सब के बाद में भी साथ खड़े नहीं हुए ना तो यार समझ लेना हमारी bgmi की कम्युनिटी का कोई भी फ्यूचर नहीं रहने वाला है। और अभी ये जो हुआ है ना, इसकी भी तुम लोगों को अभी तक भी एक छोटी सी पिक्चर दिखाई जा रही है, तुमसे बहुत सारी बातें छुपाई जा रही है, इतने सारे लूप होल्स है ना कि जब मैं ये सब आपको दिखा दूंगा ना, उसके बाद आप खुद बोलोगे कि हम सबको साथ खड़ा होना ही पड़ेगा। तो मैंने अभी पंद्रह दिन पहले एक वीडियो डाली थी Hyderabad Hydras के ऊपर ही कि किस तरीके से स्कैमर्स को उन्होंने भर रखा है अपने कंटेंट क्रिएटर्स की लिस्ट में। और उस वीडियो के बाद आपने इतना सपोर्ट दिखाया कि Hyderabad Hydras को उस क्रिएटर को जिसका नाम सलमान है उसको किक करना ही पड़ा। अब फिर से Hyderabad Hydras के ही एक ई स्पोर्ट्स प्लेयर ने एक और कांड कर दिया, और जिन लोगों को नहीं पता उनको बता देता हूँ, एफ एस future station के लाइनअप के एक बंदे हैं जिनका नाम है F S K forty seven game में। उनकी फाइट हुई Hyderabad Hydras की टीम के साथ में, जहां पे उन्होंने दो बंदों को नॉक भी कर दिया, लेकिन इनका जो तीसरा बंदा है जिसका नाम sarkar है उसने उनको नॉक कर दिया और नॉक करने के बाद कुछ इस तरीके के शब्द कहे।
दोनों।
दोनों दे दिया। चल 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 चल।
अरे नहीं यार बहनचोद
पुश करे।
फिस्ट मार रहा है लौड़ा।
कर कर कर। क्या बे पाकिस्तानी मुल्ले मादर चोद
पूर ओ
कूप ले गया।
रंडी के बाप बहन के लंड तेरा पाकिस्तानी मुल्ले।
कौन है ये? कौन है ये?
तुम फ्रस्ट्रेशन देख सकते हो किस फ्रस्ट्रेशन के साथ में ये बंदा बोल रहा है। तुमको लगता है ये कोई गलती हो सकती है?
कौन है ये?
अरे।
कौन है ये? अबे sarkar sarkar sarkar.
तुम्हारा का पर्सनल मैटर था, तुम अगर फिस्ट तक भी छोड़ देते या तुम गाली भी दे देते ना तो भी एक बार को चलता। तुम्हें किसने ये हक दिया कि तुम पूरी एक कम्युनिटी को इस तरीके से इंसल्ट करो? मुझे समझ में नहीं आता, कुछ लोगों के पास ऑफिशियल अचीवमेंट आ जाती है, उसके बाद बूट कैंप सैलरी क्या आ जाए, वो खुद को भगवान ही समझ बैठते हैं। उनको ये लगता है कोई दूसरे कम्युनिटी उनके आगे कुछ है ही नहीं, वो किसी को कुछ भी बोल देंगे और कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है। और तुम तब बोलोगे ना जब तुम्हारा कोई पर्सनल मैटर हो। लेकिन इस चीज के बारे में मैंने के फोर्टी सेवन से खुद पूछा तो उसका भी कहना है कि भाई मुझे कुछ पता ही नहीं है, दूर दूर तक कोई लेना देना ही नहीं है इन सबके साथ में, क्या है क्यों बोला कुछ आइडिया नहीं है उसको। और ये बंदे को इस हरकत के बाद में माफी नहीं मिलनी चाहिए, पूरी bgmi कम्युनिटी से इसको कैंसिल करना चाहिए। क्योंकि तुम्हें क्या लगता है ये सब के बाद भी उसने माफी मांग ली? तो भाई अगर तुम ये सोच रहे हो ना तो तुमसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है इस धरती पे। क्योंकि ये हरकत होने के बाद जब के फोर्टी सेवन ने कन्फ्रंट करा इन्हें तो इनका डायरेक्ट ये कहना था,
वो गांड मराए मेरे, मुझे उनसे क्या मतलब है भाई। मेरा ड्रॉप दूर था, मैं उतर गया, मैं जहाँ उतरू पूरे मैप में।
वो पर्सनल लाइफ पे जा रहा है क्यों, उसकी क्यों गांड जल रही है जब सामने वाला बंदा बोल रहा है तो? हाँ बोलो ना बहन के लंड को, गेम खेलने आता है ना, गेम खेले मादर चोद, पर्सनल लाइफ पे क्यों जा रहा है?
देखो ये जो गेमर बोर्ड है ना, ये बाकी टूर्नामेंट ऐप से एकदम अलग है। इसमें कोई कस्टम रूम और आईडीपी का झंझट नहीं है। इसमें फ्री टूर्नामेंट्स, पेड टूर्नामेंट्स, बड़े-बड़े प्राइस पूल के साथ आपको बिना हैकर और चीटर के हंड्रेड परसेंट सेफ और सिक्योरिटी के साथ में मिलेंगे। ये स्पेशली बना है कंपेटिटिव और ई स्पोर्ट्स के लिए, और इसमें आपको कंपेटिटिव नहीं खेलना, आपको बस जो रैंक्ड क्लासिक मोड है उनको आप प्रोफेशनली कंपेटिटिव स्टाइल में खेल सकते हो। इन्होंने bgmi के टीयर सिस्टम को लेकर ही टूर्नामेंट्स डिजाइन कर दिए, जिससे आपको क्लासिक में कंपेटिटिव का मौका मिल जाएगा और हाई टीयर का मतलब कंपटीशन हाई और पैसा भी डबल। अभी इनके ऐप पे हंड्रेड के प्राइस पूल के टूर्नामेंट्स हो रहे हैं और जैसे जैसे टीम्स बढ़ेगी ये और भी बढ़ता जाएगा। और अपना गेम दिखा के आप तुरंत इन ऐप विड्रॉल कर सकते हो और टूर्नामेंट ज्वाइन करने का भी कोई पैसा नहीं लगेगा, बस साइन अप करो और कैश बोनस गेमर बोर्ड आपको खुद देगा। कोई भी दिक्कत आए तो इनके डिस्कॉर्ड सर्वर पर इनकी सपोर्ट टीम हमेशा अवेलेबल रहती है, तो उसको तुरंत ये लोग सॉल्व कर देते हैं। गेमर बोर्ड को यूज करना बहुत आसान है, बस साइन अप करने के बाद टीयर सेलेक्ट करो, टूर्नामेंट ज्वाइन करो, प्ले एंड गिव पॉइंट्स पे जाओ, फिर bgmi ओपन करो और वेरीफाई करो अपनी प्रोफाइल और खेलना शुरू करो। और देखो जैसे मैं अभी अभी जीता वैसे ही आप भी गेमर बोर्ड के टूर्नामेंट जीत सकते हो। और इनका पर्पस गेमिंग कम्युनिटी को एक नए लेवल पे लेके जाने का है, तो जरूर से चेकआउट करना, लिंक इज इन डिस्क्रिप्शन। और पता है ये सब के बाद में भी इतनी ज्यादा चौड़ में ये क्यों है? क्योंकि ये भाई साहब को फेवरेटिज्म का सपोर्ट है। वो मैं बताता हूँ कैसे, क्योंकि Hyderabad Hydras के ई स्पोर्ट्स हेड है iflicks, और iflicks के बहुत ही दिल के करीब है ये हमारे sarkar भाई।
बिकॉज एक रेपिटेटिव मोशन में अगर दिख रहा होता तो क्योंकि बंदे को हम थोड़ा अच्छे से जानते हो यार। सो एक फ्रस्ट्रेशन वाला सीन पहचान के आ, हम थोड़ा सोच रहे हैं वन वीक वाला सीन जो है। So will I will let you know about that.
और iflicks को sarkar से माफी निकलवानी थी क्योंकि रेपुटेशन भी बचानी है, उस प्लेयर को खिलाना भी है, तो उस वजह से ज़बरदस्ती माफ़ी मंगवाई गई है उससे। और ये मैं प्रूफ करता हूँ कैसे, क्योंकि इन सब चीज़ों के बाद में iflicks भाई हमारे लाइव स्ट्रीम पे आए और sarkar ने ये बोला।
और ये चीज़ बहुत लाइक फ्रस्ट्रेशन में हुई थी क्योंकि लाइक मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू तो नहीं बताऊंगा क्यों मैंने बोला, बट हाँ कुछ चीज़ें जो हो रही थी कम्युनिटी में।
अभी भाई साहब ने बोला है कि ये सारी चीज़ें मैंने बहुत फ्रस्ट्रेशन में बोली और अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी नहीं बताऊंगा मैंने क्यों बोली है, और कम्युनिटी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही हैं। अब इसके बारे में वो और ज़्यादा बोलता है, इससे पहले ही iflicks ने बीच में इंटरप्ट कर दिया, क्योंकि iflicks को भी पता है कि वो सॉरी तो फील कर नहीं रहा है, उल्टा सीधा और कुछ बोल दिया तो और ज़्यादा गहरे फंस जाएंगे।
उन
देखो मैं गाली देना मतलब नहीं बोल रहा हूँ, बट जस्ट तो लिमिट के ऊपर जो गया, ठीक है, अब रिपीट करने की कोई जरूरत नहीं माइक पे कि क्या बोला, जस्ट टेल देम कि वो जो लिमिट के ऊपर गया
हाँ। हम्म, वो चीज़ें कभी रिपीट नहीं होंगी मेरे साइड से।
अब इसके आगे जो ये बोलेगा ना, इसको बहुत ध्यान से सुनना।
आई प्रॉमिस कि लाइक कभी मैं रिलीजन को बीच में नहीं लाऊंगा, और मैं नहीं लाता, but I don't know why, क्योंकि बहुत फ्रस्ट्रेट हो रखा था मैं कुछ चीज़ों को लेके और वो चीज़ें मेरे मुंह से निकली।
भाई साहब ने फिर से वही बात बोली कि मैं लाता नहीं इन सब चीज़ों को, लेकिन बहुत फ्रस्ट्रेशन में बोली, और उसके बाद एकदम चुप, सन्नाटा पड़ गया दोनों के बीच में। और फिर जब iflicks ने देख लिया कि ये सॉरी बोल ही नहीं रहा है, तब उससे ज़बरदस्ती बुलवाया है।
और उसके लिए
उसके लिए आई एम रियली सॉरी जिन जिन लोगों को बहुत बुरा लगा।
अब तो मुझे सच में बताओ, क्या बंदा सॉरी फील भी कर रहा है सबके लिए? और सॉरी क्यों फील करेगा यार, जब सोच ही ऐसी है, तुम सोच थोड़ी ना बदल सकते हो किसी की। और ये सब के चलते तुम बोल रहे थे कि तुम पर्सनली जानते हो तो बस सात दिन का सस्पेंशन दे के छोड़ देंगे, हम देख लेंगे यार हमारा जानने वाला बंदा है। क्या तुम लोगों ने लोगों के रिलीजियस सेंटिमेंट्स तक को मजाक समझ के रखा हुआ है क्या? और ना मुझे sarkar की एक्सप्लेनेशन समझ में आ रही है, ना Hyderabad Hydras का एक्शन लेना समझ में आ रहा है, क्योंकि अगर तुम्हारे को फ्रस्ट्रेशन हो रही है तो तुम कुछ भी बोल दोगे। मतलब तुम अभी गेम खेलते हो, अपना फेवरेट गेम तुम खेल रहे हो जिसके लिए तुम्हें पैसे मिल रहे हैं, सैलरी मिल रही है। अगर तुम कॉर्पोरेट वर्ल्ड में घुस गए तो फ्रस्ट्रेशन में भी ऐसी हरकतें कर दोगे। अगर तुमने कर दी तो तुम्हें एक मिनट के अंदर अंदर सस्पेंड किया, सीधा फायर कर दिया जाएगा। और Hyderabad Hydras सोच रहे हैं कि बस स्टोरी डाल देंगे और उसके बाद काम चल जाएगा। और फिर मारने के बाद जब व्हाट्सएप ऑडियो दिखाई Kamran ने, उसके लिए जो एक्सप्लेनेशन दिया ना, इससे लाउजी एक्सप्लेनेशन तुमने सुनी नहीं होगी भाई।
गाइस देखो ऑफ कोर्स ये चीज़ हम लोग ने ही बोला है। ये देखो ये जो भी है, ये जो भी गाली है हम लोग ने ही दिया है डेफिनेटली। बट ये जो है जस्ट वो जस्ट
इंसान इतना ज़्यादा इसीलिए अटक रहा है क्योंकि उसे खुद पता है कि जो वो बात बोलने जा रहा है वो बहुत ज़्यादा रिडिकुलस साउंड करती है।
वो मतलब उसमें मर गया और लॉबी में आ गया तभी बोला ना ये, तभी बोला है।
हाँ, वो उन्होंने टेक्स्ट करवाया था।
हाँ उसके बाद लेट्स जस्ट से उसके बाद फाइव मिनट्स हो गया, फाइव मिनट्स में we got connected into a call, उसके बाद फाइव मिनट्स में we got connected into a call, समझ लो। सो ये टेक्स्ट जो है थोड़ा सा मतलब पूरे अंडरस्टैंडिंग की बात पुराना है। एक, एक होता है ना एक रियलाइजेशन ऑफ अभी मैं कुछ गलती किया यार, तुरंत वो चीज़ पता चलने के लिए तुरंत नहीं हुआ बेसिकली, तो दो मिनट लगा पता करा and yeah that's that's the thing like उस
बेसिकली इनका कहना है कि ये सब तो उसने मैच खत्म होते ही बोल दिया था। इसके पाँच मिनट के बाद हमारी कॉल पे बात हुई थी और कॉल के बाद इसको रियलाइजेशन आ गया। इससे पहले तक रियलाइजेशन नहीं आया था। पाँच मिनट के अंदर अंदर भाई को समझ में आ गया कि ये गलत था, जिसके लिए इसको स्ट्रीम पे बुलवा के पूछ पूछ के माफी मंगवाई गई। और स्ट्रीम पे हर जगह बात फैल गई और Kamran भी उस टाइम पे सोल के लाइनअप के साथ में खेल रहा था, इसलिए तो तुम इस तरीके के स्टोरीज भी डाल रहे हो। अभी भी बोल दिया है सस्पेंडेड इनडेफिनेटली, मतलब कभी भी किसी भी टाइम आ जाएगा, तुम लोगों को पता भी नहीं चलेगा। हमें इनडेफिनेट सस्पेंशन नहीं चाहिए, हमें परमानेंट सस्पेंशन चाहिए। ऐसे लोग कैंसिल होने चाहिए, ऐसे लोगों की कोई भी जगह नहीं है bgmi कम्युनिटी में। और मेरे सलमान के ऊपर वीडियो डालने के दस दिन के अंदर अंदर ये फेयरवेल पोस्ट डाल देते हैं सलमान को, लेकिन मुझे बैकएंड से बताते हैं कि कभी भी ये मत सोचना कि तुम्हारी वजह से हमने ये डिसीजन लिया है, हम तो पहले से ही उसको फायर करने का सोच रहे थे क्योंकि डिलीवरेबल्स उसके कंप्लीट नहीं हो रहे थे। मतलब सलमान लगभग एक साल से इनका कंटेंट क्रिएटर था, तब से उसके व्यूज कुछ बढ़े नहीं, कुछ भी इसके एंगेजमेंट में डिफरेंस नहीं आया, वैसा का वैसा ही था सब। यूट्यूब चैनल और Instagram दोनों के दोनों इसके डेड पड़े थे, फिर भी इसको कंटेंट क्रिएटर रखा हुआ था और एक साल से इनको ये चीजें नहीं दिखी कि इनके डिलीवरेबल्स कंप्लीट नहीं हो रहे। 9000 सब्सक्राइबर्स पे इसको कंटेंट क्रिएटर रखा, वो भी तब जब उसका चैनल डेड था, तब केवल सोर्स के बेसिस पे ले लिया क्योंकि इसके साथ का क्रिएटर जैसे हायर किया था वो इसका दोस्त था, तब इन्होंने कुछ भी नहीं देखा। लेकिन जैसी मैंने वीडियो डाली वैसे ही ये कहते हैं कोइंसिडेंस से तुम्हारी वीडियो आई है, हम निकालने वाले थे इसको। और ऊपर से मुझे धमकी भी दी गई कि अगर मैंने Hyderabad Hydras के ऊपर एक और वीडियो बनाई तो मेरे ऊपर डिफेमेशन केस फाइल कर दिया जाएगा।
तो ऑर्गेनाइजेशन ने कोई भी मदद नहीं करी, बस अपना फेयरवेल पोस्ट डाल के हाथ खड़े कर लिए। और जब हम खुद से एक्शन ले रहे हैं इनके अगेंस्ट तो पुलिस के फोन ना तो सलमान उठा रहा है और ना ही Hyderabad Hydras की तरफ से कोई भी पुलिस स्टेशन आ रहा है। बार बार बस डेट दिए जा रहे हैं, इस डेट को आएंगे, इस डेट को आएंगे, इवेंट आ रहा है। और इस चीज के ऊपर प्रूफ के साथ आप लोगों को डिटेल में एक वीडियो बना के मैं दूंगा जब इनके ऊपर प्रॉपर एक्शन हो जाता है। तो यार मेरा यहाँ पे कहने का मतलब केवल ये है कि तब भी तुमने गलती एक्सेप्ट नहीं करी, अब भी तुम सही से एक्शन नहीं ले रहे हो, तो किस दिन किस दिन का इंतजार कर रहे हो, कैसी चीजें होंगी जिसपे फाइनली तुम एक्शन लोगे और परमानेंटली बंदे को निकालोगे। अगर तुम ही स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल्स फॉलो नहीं करोगे तो इसमें नाम तुम्हारा ही खराब होगा। तो अब इस चीज के अगेंस्ट ये एक्शन ले या ना ले, हम सबको एकजुट होकर एक्शन लेना पड़ेगा। हम लोगों को एक हैशटैग ट्रेंड कराना है, हैशटैग बैन सरकार करके इसको ट्रेंड करा दो और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, क्योंकि हैशटैग बहुत जल्दी आगे फैलेगा और जितना ज्यादा लोग यूज करेंगे उतना ज्यादा वो यूनाइटेड फील करेंगे कि हाँ सब एक साथ खड़े हैं इस चीज के लिए। And I really hope Hyderabad Hydras अपना फेवरेटिज्म छोड़ के इसके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शन लेती है, क्योंकि ऐसा भी नहीं चल रहा कि कोई ऑफिशियल इवेंट बहुत ज्यादा पास में है bgmi का, तो ऐसे में लाइनअप के एक बंदे को निकाल देना कोई ज्यादा इंपैक्ट नहीं क्रिएट करेगा। और अगर इस चीज की टॉलरेंस हम लोगों ने डेवलप कर ली तो भाई आगे कुछ भी नहीं हो पाएगा इस कम्युनिटी का, क्योंकि ये चीज पहली बार नहीं हो रही है, ये पहले भी बहुत बार हो चुकी है और अलग अलग कम्युनिटी के अगेंस्ट हो चुकी है। और अगर आपको देखना है तो अभी राइट और लेफ्ट वाली वीडियोस पे क्लिक करके अभी चेक कर सकते हो। और गेमर बोर्ड को जरूर से चेकआउट करना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।